जय माता रानी की दोस्तों, आपके अपने channel Kiran Vlogs and Gyan ki Baaten channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा, माता काली की कृपा, आशीर्वाद आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि शनिवार के दिन, शनिवार के दिन सिर्फ एक बार काली माता के मंदिर में ये छह चीज़ दूसरे चढ़ाएं, दूसरे दिन से माता आपसे बात करने लगेंगी और अपने रूप में भी दर्शन देंगी, सिर्फ अपने रूप में दर्शन देंगी। जी हाँ भक्तों, ये बात सच है। वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आज की कि कैसे ये छह चीज़ चढ़ाने के बाद से माता आपको दर्शन देंगी। जो माता काली से बात करना चाहते हैं, जो माँ काली के दर्शन करना चाहते हैं, अभी देखिए कई सारे काली माँ के ऐसे भक्त हैं जो चाहते हैं माँ काली से बात करना, माँ काली के दर्शन करना। तो यह वीडियो मैं भी, ठीक है, ये वीडियो में भी मैंने उन्हीं भक्तों के लिए बनाई हूँ और वह कमेंट भी करते हैं कि हमें कुछ ऐसी विधि बताओ जिससे माता हमसे बात करे और माता हमें अपने दर्शन दे, तो उन्हीं लोगों के लिए वीडियो मैंने बनाई है। और इस वीडियो में आपको ज़्यादा कुछ नहीं चढ़ानी है, सिर्फ एक शनिवार के दिन माँ काली के मंदिर में ये छह चीज़ें आपको चढ़ानी है। उसके बाद आपको चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप ये चढ़ाएंगे तो जब माँ काली आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे तो आप खुद ब खुद हर शनिवार को चढ़ाएंगे। तो सिर्फ आपको एक बार ही चढ़ाना है, क्योंकि यदि आप एक बार ये चीज़ शनिवार के दिन जाकर माँ काली को चढ़ाएंगे मंदिर में, उसके दूसरे दिन से ही माता आपको दिखने लगेंगे, उसके दूसरे दिन से ही माता आपसे बात करने लगेंगे। ठीक है, जिस चीज़ की जानकारी आप लेना चाहेंगे वही आपको सच्चे वचन पर, धर्म पर आकर बताएंगे और प्रतिदिन तो माँ काली के आप अनेक रूप में दर्शन पाएंगे। और जब आपको माँ काली के दर्शन हुआ करेंगे, आपका तन मन दिल सब कुछ आपका खुश रहा करेगा, हर काम आपके सफल हुआ करेंगे, क्योंकि आपको माँ काली की कृपा प्राप्त हो जाएगी, जिस कृपा की वजह से आप माता से बात भी कर पाएंगे, माँ के दर्शन भी रोजाना हुआ करेंगे, माँ आपके सभी कार्यों को पूरा करेंगे, सफल करेंगे। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताने वाली हूँ। भक्तों, उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर चैनल पर आप लोग नए जुड़े हैं, कोई भी भक्त नए जुड़े हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। इससे क्या होगा ना भक्तों कि भक्त से, भक्ति से जुड़ी वीडियो, न्यू वीडियो, कोई भी वीडियो अपलोड करूंगी मैं तो उसकी नोटिफिकेशन आप भक्तों तक तुरंत पहुंच जाए, ठीक है। और भक्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट करें। माँ काली के जय जयकार जरूर लगाएं, जय महाकाली जरूर लिखे। सबसे पहले देखिए शनिवार का दिन, कोई भी शनिवार आप इस कार्य को कर सकते हैं। जो शनिवार आपको टाइम मिल जाए आप उसी शनिवार पर माँ काली का यह कार्य कर ले। कुछ भी नहीं करना है, बस काली माता का मंदिर हो आपके आसपास में, वहीं पर आपको जाना है। और ये छह चीज़ें बता रही हूँ जो लेकर आपको जाना है। पहली चीज़ में तो माता का श्रृंगार ले लेना है। दूसरी चीज़ में माता का पानी और पानी वाला नारियल की भेंट ले लेनी है, साथ में थोड़े से गुलाब के फूल भी ले लेने हैं। तीसरी चीज़ में आपको ले लेनी है इक्कीस लौंग, साबुत होगी फूल वाली। चौथी चीज़ में आपको इक्यावन फिफ्टी वन इक्यावन लौंग अलग से ले लेनी है। ध्यान से सुनिए, इक्कीस लौंग अलग से लेनी है और आपको इक्यावन लौंग अलग से और लेनी है, ठीक है। आपको लौंग का माला बनानी है, जो इक्यावन लौंग है उसकी माला बनाना है, तो वह अलग रहेगी। और जो इक्कीस लौंग लेंगे वह भेंट की भोग मिल जाएगा, अलग रहेगी, वो भेंट की भोग में अलग रहेगी। और पांचवी चीज़ में आपको लेना है तीन नींबू और छठवीं चीज़ में आपको लेनी है तीन जायफल, ठीक है। अब यह जो छह चीज़ें मैंने आपको वीडियो में बताई हूँ, इन चीज़ों को ही आपको इस्तेमाल करना है। एक बात कहना चाहूँगी भक्तों कि कितने भक्त लोग का प्रश्न आते हैं कि आप जो बताती हैं बताते हैं वो सामान मुझे समझ में नहीं आता। मैं तो कितने अच्छे तरीके से एक बार को दोहरा दोहरा करके बताती हूँ, फिर भी आप लोग बोलते हैं समझ में नहीं आता है। तो आप जो भी सामान मैं बोलती हूँ तो माता का श्रृंगार हो गया, ये जो भी जायफल लौंग, आप जाकर के दुकान वालों को जाकर बोलिएगा, वो आपको दे देंगे, ठीक है। तो बात करते हैं कि माता का श्रृंगार में आप क्या-क्या चीज़ें लेंगे। श्रृंगार में ज़्यादा कुछ मत लीजिएगा, कुछ पांच चीज़ें ले लीजिएगा या ले लीजिए, ध्यान से सुनिए। तो ले लीजिए दो हरी चूड़ियाँ ले लीजिए या लाल चूड़ी ले लीजिएगा दो ठो, एक सिंदूर की डिब्बी ले लीजिएगा, एक लिपस्टिक ले लीजिएगा, बिंदी ले लीजिएगा एक पत्ता, ठीक है। और एक डिब्बी काजल का डिब्बी भी ले सकते हैं। श्रृंगार में जो भी आ, आपको लगे ना वह ले लीजिएगा। ऐसे तो सोलह श्रृंगार चढ़ता है, पर आपको जो लगे वो आप पांच श्रृंगार ले लीजिएगा। लेकिन मेन मेन चीज़ बिंदी, सिंदूर, लिपस्टिक, काजल का डिब्बी ये ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है। चूड़ी, ये मेन चीज़ होते हैं, ये आपको लेना है।
पांच चीज़ें श्रृंगार ले लीजिएगा और एक नारियल ले लीजिएगा पानी वाला, थोड़े से फूल ले लीजिएगा। अब जो भी आपके आसपास महाकाली का मंदिर है, शनिवार के दिन सुबह उठकर स्नान करना है, नित्य कर्मों से निवृत्त होकर घर में पूजा पाठ करने के बाद ही, ठीक है, आप मंदिर में जाएं। मंदिर में जाने के बाद सबसे पहले माता को श्रृंगार कराएं। अब जैसे देखिए माँ काली की मंदिर में जब जाएंगे तो वहाँ पर माता की मूर्ति होंगी, ठीक है। श्रृंगार माता को इस तरीके से करवाएंगे तो और भी माता सबसे आगे और सबसे पहले आपकी भेंट को स्वीकार करेंगे। श्रृंगार जो आपको कराना है मूर्ति पर कराना है, जैसे चूड़ियाँ, चूड़ियाँ माता के हाथों में डाल देना है, डाल देंगी, ठीक है। जो मूर्ति होंगी ना और जो बिंदी आपने ली है वो माता के माथे पर लगा दीजिए अपने हाथ से, और जो सिंदूर लिया है वो सिंदूर माता के मांग में भर दीजिए। इस तरीके से आपको माता का पूरा श्रृंगार कराना है, ठीक है। अब यह श्रृंगार करने के बाद जो नारियल आपने लिया है, पानी वाला नारियल माता के चरणों में ही फोड़ना है। कितने मंदिर में मतलब कि फोड़ने का इजाज़त नहीं देता है कि नहीं यहाँ पर नारियल नहीं फोड़ना है, तो आपको क्या करना है, माता के मंदिर में मतलब जहाँ आप दर्शन करने जाएंगे वहाँ पे चीज़ें चढ़ाएंगे। अगर अंदर में, अंदर मंदिर में फोड़ने नहीं दे, दे तो आपको क्या करना है, जो मंदिर की चौखट होती है ना, चौखट बाहर, वहाँ पर नारियल को फोड़ दीजिएगा, ठीक है। फोड़ने के बाद जो पानी निकलेगा वह सारा धरती पर ही छोड़ देना है। और बाकी जो नारियल गोला बचता है, बचेगा, वह माता के चरणों में रख देना है मूर्ति के पास। उसके बाद जो इक्कीस लौंग आपने लिए हैं, फूल वाली इक्कीस लौंग, आपको माता के चरणों में रख देनी है, धर देनी है माता की भेंट। माता का जो भोग है दो इक्कीस लौंग, ठीक है, इक्कीस लौंग ये आपको उनके चरणों में रख देना है। उसके बाद जो आपने माला ली है लौंग की, लौंग की जो माला आपको माता को पहना देनी है अपने हाथों से माता की मूर्ति पर। लौंग की माला, लौंग की माला पहना देना है, माता को चढ़ा देना है। उसके बाद जो तीन नींबू और जायफल आपने लिए हैं, नींबू को चाकू से काट के माता के पास ही रख देना है। यदि रखिएगा नींबू की, सॉरी रखिएगा लौंग की माला जब आप बनाएंगे, ठीक है, लौंग की जब भी माला आप बनाएंगे तो केवल कलावे से ही बनाएंगे, अपने हाथों से बनाएंगे और धागे से, कलावे वाले धागे से, ठीक है। कोई कलावे से ही बनाना है, धागे से, काला धागा से नहीं बनाना है लौंग वाली माला माला।
और कलावे से ही बनाई जाती है लौंग की माला और कलावे से ही अथी बनाकर और कलावे से ही आपको वहाँ पर चढ़ा देनी है, माला पहना देनी है, ठीक है। कितने भक्त लोग को समझ में नहीं आती है तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। जब तक आप कलावे की नहीं बनाओगे, कलावे की अगर आप नहीं बनाते हैं ना लौंग की माला भक्तों, तो माता स्वीकार नहीं करेंगी। अब मैं सच कहती हूँ भक्तों, अगर आप इस तरह से, अगर आप जैसे मैं वीडियो में बताती हूँ ना, अगर इस तरह से आप पूजा पाठ करते हैं, माँ की भेंट भोग जो भी है सब चढ़ाते हैं ना, माता एकदम से ज़रूर सुनेंगे। तो लौंग की माला जो बनाएंगे वह कलावे से बनाकर माता को वहाँ पर चढ़ाएंगे, ठीक है। अब मान लीजिए आपने ये छः चीज़ माता को चढ़ा दिए, मंदिर में पहुँचा दिए माता की भेंट, और या आपको एक ही बार करना है और कभी नहीं करना है, एक बार करके देखिए। उसके बाद आप खुद ही आपका मन करेगा कि आप हज़ार बार कार्य करो, क्योंकि हर दिन आपको माता के दर्शन होंगे, हर दिन माता आपको अपने रूप में दिखाया करेंगी, हर दिन माता आपको हर चीज़ का जवाब देंगी। जैसे कोई ऐसी अंदरूनी बात आपको सता रही है, परेशान कर रही है, उसका जवाब भी माता काली देंगी, उसका सही रास्ता भी माता आपको दिखाएंगे। या कोई अपना ऐसा कार्य हो जो माता से कराना चाहते हो, वह कार्य भी माता से आसानी से करा सकते हैं। तो यह कार्य करने से आपको फ़ायदे ही फ़ायदे होने वाले हैं। अब आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी से पूछने की ज़रूरत है। जैसे मैंने जैसे जैसे मैंने आपको यह कार्य बताया है, बस आप एक बार कर लीजिए, उसके बाद आप खुद देखिएगा माता आपसे बात भी करने लगेंगी और आपको रोज़ाना माता के दर्शन हुआ करेंगे, दर्शन देंगे। माता आप माता से आप अपना कोई भी कार्य सफल करा सकते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा मेरी बातें। मिलती हूँ अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, भगवान भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करे। जय माता रानी जी।